देखिए, बिहार में एनडीए की पूर्ण बहुमत से सरकार तो बन गई, लेकिन अब चर्चा हो रहा है विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो और बिहार सरकार के पूर्व मंत्री mukesh sahani को लेकर कि आखिर mukesh sahani का फैसला क्या है, mukesh sahani किसके साथ मिलकर आगामी लोकसभा का चुनाव और उसके बाद जो 2025 में विधानसभा का चुनाव है, mukesh sahani किसके साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। और mukesh sahani ने अब साफ तौर पर ऐलान कर दिया है कि जब बिहार की राजनीति में स्थिरता हो गई, यानी कि आप देखें बीते दिन एनडीए की पूर्ण बहुमत से सरकार तो बन गई, लेकिन चर्चा अभी भी बिहार के सियासत में जो सरगर्मी है वह काफी तेज है, चाहे जेडीयू के विधायक को लेकर हो या फिर आरजेडी के या फिर बीजेपी के विधायक को लेकर। लेकिन mukesh sahani साफ तौर पर उनका एजेंडा है कि निषाद आरक्षण संकल्प यात्रा को लेकर निषाद समाज के आरक्षण की बात कर रहे हैं, जब तक आरक्षण नहीं मिलेगा तब तक हम किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। और mukesh sahani साफ तौर पर कह रहे थे कि जो हमारे आरक्षण की बात करेगा उसी के साथ हम आगामी Lok Sabha Chunav में जाएंगे। लेकिन देखिए, एक बात क्लियर है जो साफ तौर पर कह भी रहे हैं कि जब देश के प्रधानमंत्री एक है, देश के गृह मंत्री एक है, जब देश का संविधान एक है, तो फिर जितने दिल्ली और पश्चिम बंगाल के निषाद भाई हैं उन्हें आरक्षण मिल रहा है, तो फिर बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के जितने निषाद समाज के लोग हैं उन्हें आरक्षण क्यों नहीं मिल रहा है। mukesh sahani साफ तौर पर अड़े हुए हैं कि हमारे जो समाज के लोग हैं, देखिए सन ऑफ मल्लाह के नाम से mukesh sahani जाने जाते हैं और बिहार में निषाद का सबसे बड़ा अगर कोई नेता है तो mukesh sahani है, इस बात में कहीं से दो राय नहीं है। देखिए, जातीय जनगणना के रिपोर्ट के बाद अगर एक नंबर पर किसी जाति की संख्या है तो यादव है चौदह प्रतिशत, और दूसरे नंबर पर निषाद समाज आता है, निषाद आता है लगभग दस प्रतिशत। और mukesh sahani इस बात को जान रहे हैं। देखिए, Lok Sabha Chunav में mukesh sahani एनडीए के साथ जाए या फिर इंडिया अलायंस जो महागठबंधन है, यानी कि tejashwi yadav के साथ, लेकिन एक बात तो तय है कि निषाद समाज उसी के साथ जाएगा जिसके साथ mukesh sahani जाएंगे। लेकिन देखिए, mukesh sahani के बाद से अब साफ तौर पर लग रहा है कि अभी हो सकता है mukesh sahani ना एनडीए के साथ जाए और ना ही महागठबंधन के साथ। mukesh sahani खुद बिहार के 40 लोकसभा सीट पर अपना कैंडिडेट उतार सकते हैं, क्योंकि उनके बाद से ऐसा लग रहा है mukesh sahani कह रहे हैं कि निषाद समाज का लड़का अब टिकट देने वाला नहीं बल्कि टिकट बांटने वाला बनेगा। तो इससे अब अंदाजा लगाया जा रहा है। देखिए, राजनीति में कयासों का दौर जारी रहता है। mukesh sahani के इस बयान के बाद अब अंदाजा लगाया जा रहा है कि mukesh sahani के मन में कहीं यह तो नहीं चल रहा है कि विकासशील इंसान पार्टी के बैनर तले प्रत्येक जिला में एक एक कैंडिडेट उतारा जाए और बिहार के जो 40 लोकसभा सीट है उस पर वीआईपी अपना कैंडिडेट उतार सकती है। लेकिन देखिए, mukesh sahani साफ तौर पर जब कह रहे थे कि एनडीए की सरकार बने या फिर महागठबंधन की, बिहार के राजनीति में जब स्थिरता आएगा उसके बाद सहनी सोचेंगे और ऐलान करेंगे। हालांकि वक्त आ गया है 15 तारीख से पहले, यानी कि आज से ठीक दो दिन बच गया है, उससे पहले mukesh sahani ऐलान कर देंगे कि किसके साथ मिलकर mukesh sahani आगामी 2024 के Lok Sabha Chunav लड़ रहे हैं। बहरहाल लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं, Bihar Ek Soch पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।